नमस्ते, आप सभी को Titili Voice Astro talk साप्ताहिक राशिफल में स्वागत है। Weekly horoscope the 25th of November to the 1st of December 2024 साप्ताहिक राशिफल 25 नवंबर से 1 दिसंबर 2024 नवंबर माह का आखिरी सप्ताह कई ग्रहों की स्थिति में बदलाव होने वाला है, जिसका असर हर राशि के जातकों के जीवन में किसी न किसी तरह से अवश्य पड़ सकता है। 25 नवंबर से 1 दिसंबर 2024 के इस सप्ताह में ग्रहों की स्थिति की बात करें तो ग्रहों के राजकुमार बुध की स्थिति में ही बदलाव देखने को मिलने वाला है। इस सप्ताह बुध ग्रह वृश्चिक राशि में वक्री होंगे और अंत में अस्त भी हो जाएंगे। इसके साथ ही 26 नवंबर को शुक्र की दृष्टि गुरु पर पड़ेगी, जिससे षडाष्टक राजयोग का निर्माण होगा। इसके साथ ही सूर्य की दृष्टि मंगल पर पड़ेगी, जिससे नवपंचम राजयोग का निर्माण होगा। अन्य ग्रहों की स्थिति की बात करें तो राहु मीन, केतु कन्या, मंगल अपनी नीच राशि कर्क में रहकर धनलक्ष्मी राजयोग बनाएंगे। शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में रहकर शश राजयोग का निर्माण करेंगे। गुरु बृहस्पति वृषभ राशि में विराजमान रहेंगे। ऐसे में किसी न किसी ग्रह की दूसरे ग्रह से युक्ति या फिर दृष्टि पड़ने से शुभ और अशुभ योगों का निर्माण हो सकता है। आइए जानते हैं मेष, वृषभ, कर्क, सिंह, मिथुन, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि का साप्ताहिक राशिफल। मेष राशि साप्ताहिक राशिफल। यह सप्ताह आपके लिए नए अवसर और उत्साह लेकर आएगा। कार्यक्षेत्र में आपकी मेहनत का फल मिलेगा और आपको अपनी योजनाओं पर काम करने का मौका मिलेगा। आर्थिक मामलों में स्थिरता रहेगी, लेकिन बड़े निवेश करने से पहले सोचें। परिवार के साथ समय बिताने से संबंध और मजबूत होंगे। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन नियमित व्यायाम करें। वृषभ राशि साप्ताहिक राशिफल। इस सप्ताह आप अपनी रचनात्मकता और आत्मविश्वास से सभी को प्रभावित करेंगे। कार्यक्षेत्र में आपकी कड़ी मेहनत रंग लाएगी। धन लाभ के संकेत हैं, लेकिन फिजूल खर्ची से बचें। पारिवारिक जीवन सुखद रहेगा। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन मानसिक शांति के लिए ध्यान का सहारा लें। मिथुन राशि साप्ताहिक राशिफल। सप्ताह की शुरुआत थोड़ी धीमी हो सकती है, लेकिन अंत तक आप नई ऊंचाइयों को छू सकते हैं। कार्यक्षेत्र में नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। वित्तीय स्थिति स्थिर रहेगी। घर में सकारात्मक माहौल बना रहेगा। स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहें और पोषणयुक्त भोजन लें। कर्क राशि साप्ताहिक राशिफल। यह सप्ताह आपके धैर्य और अनुशासन की परीक्षा ले सकता है।
कार्यक्षेत्र में कुछ चुनौतियाँ आएँगी, लेकिन आप उन्हें सफलतापूर्वक पार कर लेंगे। आर्थिक मामलों में सतर्कता बरतें। परिवार में किसी मुद्दे को हल करने की कोशिश करें। मानसिक शांति के लिए ध्यान और योग करें। सिंह राशि साप्ताहिक राशिफल, यह सप्ताह आपके लिए सफलता और खुशी लेकर आएगा। कार्यक्षेत्र में आपकी काबिलियत को सराहा जाएगा। आर्थिक मामलों में लाभ के योग हैं। परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। सेहत अच्छी रहेगी, लेकिन अधिक काम से खुद को थकाने से बचें। कन्या राशि साप्ताहिक राशिफल, इस सप्ताह आप अपने कार्यक्षेत्र में नई योजनाओं को लागू करने में सफल रहेंगे। आर्थिक मामलों में सतर्कता बरतें और किसी भी बड़े निर्णय को सोच समझ कर लें। पारिवारिक जीवन में सामंजस्य बना रहेगा। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें और पर्याप्त आराम करें। तुला राशि साप्ताहिक राशिफल, सप्ताह की शुरुआत सकारात्मक ऊर्जा के साथ होगी। कार्यक्षेत्र में आपकी रचनात्मकता सराही जाएगी। वित्तीय स्थिति मजबूत रहेगी। घर के छोटे मुद्दों का समाधान करें और संबंधों को बेहतर बनाएं। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन हाइड्रेटेड रहना न भूलें। वृश्चिक राशि साप्ताहिक राशिफल, यह सप्ताह आपके लिए नई शुरुआत और नई उम्मीदें लेकर आएगा। कार्यक्षेत्र में आप अपने विचारों को प्रभावी ढंग से पेश करेंगे। आर्थिक मामलों में सतर्क रहें। परिवार के साथ यादगार पल बिताने का मौका मिलेगा। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन आराम के लिए समय निकालें। धनु राशि साप्ताहिक राशिफल, सप्ताह का समय आपके लिए लाभकारी रहेगा। कार्यक्षेत्र में आपकी मेहनत की सराहना होगी। वित्तीय स्थिति में सुधार होगा। परिवार के साथ यात्रा की योजना बन सकती है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन दिनचर्या को संतुलित रखें। मकर राशि साप्ताहिक राशिफल, इस सप्ताह आपको अपने कार्यक्षेत्र में बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। आर्थिक मामलों में स्थिरता बनी रहेगी। परिवार में आपसी समझ बढ़ेगी। स्वास्थ्य पर ध्यान दें, खासकर अपनी नींद और पोषण का ध्यान रखें। कुंभ राशि साप्ताहिक राशिफल, सप्ताह आपके लिए नए अवसर लेकर आएगा। कार्यक्षेत्र में आपकी प्रतिभा को पहचान मिलेगी। आर्थिक स्थिति संतोषजनक रहेगी। घर में कोई शुभ समाचार मिल सकता है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन योग और ध्यान को अपनी दिनचर्या में शामिल करें।
मीन राशि साप्ताहिक राशिफल, यह सप्ताह आपके लिए आत्मनिरीक्षण और नई योजनाओं का है। कार्यक्षेत्र में आप अपनी क्षमताओं का प्रभावी उपयोग करेंगे। धन लाभ के संकेत हैं। परिवार के साथ समय बिताने से संबंध मजबूत होंगे। स्वास्थ्य पर ध्यान दें और नियमित व्यायाम करें। डिस्क्लेमर, इस आलेख में दी गई जानकारियों पर हम दावा नहीं करते कि ये पूर्णतया सत्य है और सटीक है। इन्हें अपनाने से पहले संबंधित क्षेत्र के विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें।